हेलो दोस्तों, कैसे हो? आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ एक बहुत ही delicious creamy creamy ice cream की रेसिपी। गर्मियाँ इतनी बढ़ने लगी है तो घर में ice cream बनाना तो बनता ही है। हाँ, पर अगर आपको लगता है कि घर में ice cream बनाना बहुत डिफ़िकल्ट होगा या बहुत सारा सामान लगता होगा उसके लिए, तो ऐसा कुछ नहीं है। एकदम बढ़िया सा क्रीमी Creamy Ice cream बस कुछ सिंपल सी चीज़ों से बनाना बताऊंगी मैं आपको। पर उससे पहले अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर देना, बेल आइकन को प्रेस करो तो आपको मेरे नए वीडियो का सबसे पहले नोटिफिकेशन मिलेगा। और इस वीडियो को देखने के बाद ना अगर आपको ये अच्छा लगा तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करना। तो चलिए फटाफट से बनाते हैं super yummy super delicious custard ice cream एकदम सिंपल तरीके से। ice cream बनाने के लिए सबसे पहले ना 2 Cup दूध लिया है मैंने। फुल क्रीम दूध है ये, इसमें मलाई अच्छी होती है इसलिए। तो ice cream के लिए आप मोस्टली यही वाला दूध लेना, मतलब पैकेट वाला फुल क्रीम दूध या घर में अगर आपके डेयरी वाला बफेलो मिल्क आता है तो आप वो भी ले सकते हो।
टू फिफ्टी एम एल का कप है मेरा, तो एक कप मतलब पाव लीटर दूध है। मैं यहाँ पर ले रही हूँ दो Cup दूध मतलब आधा लीटर दूध से हम ice cream बनाएंगे।
अब ये देखिए, इसमें से थोड़ा सा दूध मैंने बचाया है, इसे एक कटोरी में साइड में निकाल लेंगे हम। और अब इसमें हम डालेंगे 2 बड़े चम्मच से थोड़ी सी ज़्यादा custard powder. Plain vanilla custard powder ही यूज़ की है मैंने, बहुत अच्छा टेस्ट आता है इसका। तो बस आप कस्टर्ड पाउडर यूज़ करो ना, फिर आपको किसी एसेंस की या एडिशनल फ्लेवर की ज़रूरत नहीं है। तो कस्टर्ड पाउडर को दूध के साथ अच्छे से घोल लेना और इस घोल को ना हम साइड में रख देंगे बाद में यूज़ करने के लिए। और अब अपने इस मेन पतीले की तरफ चलते हैं। इसमें हमें डालनी है चीनी। 2 Cup दूध के लिए 1 Cup चीनी। दोस्तों रेसिपी एकदम सिंपल है, Ingredients कम है और इनके मेजरमेंट्स भी ना एकदम स्ट्रेट फॉरवर्ड है, आपको ज़्यादा कुछ याद रखने की ज़रूरत नहीं है। देखो 2 Cup दूध के लिए 1 Cup चीनी डालकर हमने मिला दी है। वैसे भी जब हम दूध गर्म करेंगे ना, अगर चीनी बच जाती है तले में तो वो घुल ही जाएगी आराम से। तो लो फ्लेम पर इस दूध को गर्म करने के लिए रखा है मैंने। अब आपका जो कॉमन सवाल आता है, दूध उबला हुआ लेना है या कच्चा, तो दोस्तों मैंने तो यहाँ ये पहले उबाल कर रखा हुआ दूध लिया है। आप कच्चा दूध लो ना तो पहले इसे अच्छे से उबाल देना और फिर इसमें चीनी डालकर मिलाना, फिर आगे सेम प्रोसेस, ठीक है। चलिए ये अपना दूध तो यहाँ पर बढ़िया से उबल गया है। अब हम इसमें डालेंगे अपना कस्टर्ड पाउडर का घोल। बस ध्यान रखना इसे ना एक बार फिर से अच्छे से मिक्स करके यूज़ करना, क्योंकि कटोरी में रखे हुए ये फिर से नीचे बैठ जाती है। और इसे दूध में डालने के बाद ना आपने इसे ऑलमोस्ट कंटिन्यूअस चलाते रहना है और चम्मच को पतीले के तले में ऐसे घिसते हुए चलाना ताकि कस्टर्ड पाउडर तले में चिपके ना। तो लो फ्लेम पर ये काम करना दोस्तों। अगर आपके पास ज़्यादा समय नहीं है तो बीच-बीच में आप थोड़ा सा फ्लेम को बढ़ा सकते हो, पर फिर इसे एकदम कंटिन्यूअस चलाते रहना है, बिल्कुल भी इसे छोड़ना ना। ये देखिए इस तरीके से ये गाढ़ा होने लगा है। आप देख सकते हो किस तरीके से इसने चम्मच को कवर किया है। तो इस स्टेज पर फ्लेम को बंद कर देना अब देखना बाद में ये और भी गाढ़ा हो जाएगा। तो मैंने गैस को बंद करके इसे एक बाउल में निकाल लिया है।
थोड़ा सा नॉर्मल टेम्परेचर पर आने देंगे इसे। उसके बाद ना हम इसे फ्रीज़र में रखेंगे अच्छे से ठंडा होने के लिए। एकदम चिल्ड होने के बाद हमें इसे यूज़ करना है, ठीक है?
चलिए अब कस्टर्ड को रेस्ट करते हुए ना काफ़ी समय हुआ है तो उसे निकालने से पहले ये देखिए, मैंने यहाँ पर ये एक कप भर कर व्हिपिंग क्रीम ली है। मैंने स्टार व्हिप की व्हिपिंग क्रीम यूज़ की है, आप स्टार व्हिप, ट्रोपोलाइट या और दूसरी जो भी आपके यहाँ पर अवेलेबल है आप यूज़ कर सकते हो। मैं जो यूज़ कर रही हूँ ये नॉन डेयरी व्हिपिंग क्रीम है। नॉर्मली मार्केट के ice cream में ऐसे व्हिपिंग क्रीम ही यूज़ होती है, क्योंकि कंपेरेटिवली ये थोड़ी सस्ती होती है तो कम बजट में काफ़ी ज़्यादा क्वांटिटी में ice cream बन जाता है। पर अगर आप चाहो तो इसकी जगह डेयरी व्हिपिंग क्रीम भी ले सकते हो, या चाहो तो फ्रेश क्रीम का भी यूज़ आप यहाँ पर कर सकते हो। फ्रेश क्रीम का भी टेस्ट बहुत ही डिलीशियस लगता है। हाँ, पर वो बहुत ज़्यादा स्टेबल नहीं बनेगा ice cream, मतलब फ्रिज के बाहर निकालने के बाद ना व्हिपिंग क्रीम के कंपेरेटिव ये जल्दी जल्दी मेल्ट होगा। ये देखिए यहाँ पर व्हिपिंग क्रीम को बहुत ही बढ़िया से स्टीफ पिक्स आने तक व्हिप किया है हमने। तो इसे साइड में रखकर मैंने ये फ्रिज में रखा हुआ कस्टर्ड का बाउल चेक किया, अच्छे से ठंडा हुआ है ये और देखिए कितना गाढ़ा हुआ है, एकदम क्रीमी क्रीमी लग रहा है। तो चलिए अब इसको हम डालेंगे अपने इस व्हिप्ड क्रीम में। दोस्तों व्हिप क्रीम ना ऑलरेडी मीठी होती है, पर अगर आप same ice cream fresh cream से बनाओगे ना तो आपको कस्टर्ड बनाते समय चीनी की क्वांटिटी थोड़ी सी ज़्यादा लेनी होगी। और अब आप देख रहे हो ना व्हिप क्रीम के साथ साथ इस कस्टर्ड को भी कितने बढ़िया से व्हिप किया है हमने। पहले थोड़ा सा लो स्पीड पर व्हिप किया, फिर व्हिपिंग का स्पीड बढ़ाकर हाई कर दिया। और हाँ, इसे व्हिप करते हुए ना मैंने इसमें थोड़ा सा येलो कलर भी डाला है ताकि एकदम मार्केट स्टाइल लुक आए इसमें। एक बार चम्मच से अच्छे से मिला देना तो ये अपना ice cream का घोल बनकर रेडी। आपने देखा कितनी चीज़ें यूज़ की, बस चार चीज़ों से बढ़िया सा ice cream बनेगा। अब इसे हमें फ्रीज़र में रखकर सेट करना है कम से कम दो से तीन घंटों के लिए। आप इसे पहले बटर पेपर या फॉइल पेपर से कवर करके फिर ढक्कन लगा सकते हो। और मेरा ये ढक्कन काफ़ी अच्छा टाइट है तो मैंने इसे ऐसे ही डायरेक्टली रखा है। तीन घंटों के बाद ये देखिए अच्छे से चिल्ड हुआ है, ये एकदम सेट नहीं हुआ है तो चम्मच से एक बार मिक्स करेंगे हम इसे पहले और उसके बाद हम इसे व्हिप करेंगे। अब बहुत ज़्यादा व्हिप करने की ज़रूरत नहीं है, ऑलरेडी हमने इसे बहुत अच्छे से व्हिप करके रखा है। तो बस दो मिनट इसे थोड़ा सा व्हिप करना और ये अपना ice cream का घोलना फाइनल सेट के लिए रेडी हो गया है। आप इसे इसी बाउल में रख कर भी सेट कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं, पर मैं इसे एक डिब्बे में निकाल कर रखूँगी और इसे सर्व करने के ना दो अलग-अलग तरीके बताऊँगी आपको, तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना, ठीक है। पूरा मिश्रण इसमें डालने के बाद अब इस पर हम डालेंगे थोड़े से ड्राई फ्रूट्स, बादाम और पिस्ता डाले हैं मैंने, और थोड़े से टूटी फ्रूटी भी डाल दो तो एकदम कलरफुल दिखेगा, खाने में भी मज़ा आएगा। चलिए अब एक पार्चमेंट पेपर से इसे कवर करके फिर इसका ढक्कन एकदम टाइटली लगाएंगे हम और अब सात से आठ घंटे या फिर ओवरनाइट इसे फ्रीज़र में रख देना।
मैंने तो ओवरनाइट रखा था दोस्तों और ये देखिए, आप देख सकते हो कितना बढ़िया से सेट हुआ है ये और कितना अच्छे से निकल कर आ रहा है। ये देखिए, है ना अमेजिंग? देखकर मुंह में पानी आ रहा है ना। और एक दो नहीं, फटाफट से इसके इतने सारे स्कूप निकाल लिए हैं मैंने। तो बस 2 Cup दूध, 1 Cup चीनी और 1 Cup व्हिपिंग क्रीम से एक फैमिली पैक जितना ice cream घर में बना सकते हो आप दोस्तों। इसे ऊपर से अगर फिर से थोड़े से ड्राई फ्रूट्स और टूटी फ्रूटी से गार्निश करोगे ना तो वाह क्या बात लग रहा है ना टिम टिंग। थोड़ा सा इसे टेस्ट करके देखा मैंने, मुंह में जाते ही घुल रहा है। बहुत ही क्रीमी और टेस्टी भी है ये, एक बार तो ट्राई करना बनता है। अगर आप इसे ऐसे सर्व करना नहीं चाहते तो और एक तरीका बताती हूँ मैं आपको। ये देखिए, मैंने इसे फिर से सेट किया है, आपको दिखाने के लिए कर रही हूँ मैं ये। और अब इसे ना आप ऐसे एक पानी के बाउल में 4 से 5 मिनट के लिए छोड़ देना, या तो हाथों से थोड़ा सा रब करो ना तो भी चलेगा, तो भी इसे निकालने में आसानी रहेगी। और अब इसे एक प्लेट में ऐसे पलट देना। एकदम क्रीमी Creamy Ice Cream है तो केक के जैसा तो नहीं निकल आएगा, पर इसे निकालने के बाद आप ऐसे नाइफ से थोड़ा सा प्लेन कर सकते हो। ये भी सर्विंग का तरीका बहुत ही अमेजिंग लगता है दोस्तों, इसलिए सोचा आपके साथ शेयर कर दूँ। थोड़ा सा प्लेन करने के बाद ना फिर से आप इसे ऐसे टूटी फ्रूटी और ड्राई फ्रूट से डेकोरेट कर सकते हो। और इसे कट करने से पहले फिर से 15 से 20 मिनट हम इसे फ्रीज़र में थोड़ा सा सेट होने देंगे। ये देखिए, इसी डिब्बे से ढककर रखा था मैंने ताकि इस पर आइस क्रिस्टल्स ना आए। और अब ये देखिए कितना ज़बरदस्त लग रहा है, कितना अच्छे से कट हो रहा है ये। ऐसे तो बिल्कुल ये किसी बाहर का फैमिली पैक के ice cream जैसा लग रहा है ना। तो दोस्तों आप जैसा चाहे इसे सर्व करना, पर इन गर्मियों में इसे ज़रूर ट्राई करना और आपके अनुभव हमारे साथ शेयर करना ना भूलना। ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियोस के लिए आप मुझे यूट्यूब, फेसबुक और इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हो। तो वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। Bye and take care.